Welcome friends, Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आरआरबी अर्थात रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड की ओर से 2019 में NTPC के लिए दोस्तों रिक्वायरमेंट जारी किया गया था, उसका एग्ज़ाम दोस्तों पूरी तरीके से स्टार्ट हो चुका है, जिसमें इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए दोस्तों 1.25 करोड़ कैंडिडेट ने फॉर्म भरा था, जिसमें से मात्र दोस्तों लगभग टू पॉइंट टू थ्री करोड़ अर्थात दोस्तों तेईस लाख कैंडिडेट अभी एग्जाम दिला रहे हैं, जिसका एग्जाम स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों 28 दिसंबर के जो फर्स्ट शिफ्ट था उसमें से जो जो क्वेश्चन पूछा गया है मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आप फॉर्म भरे हो दोस्तों तो इसी से संबंधित इसी तरीके का प्रश्न पूछा जाएगा, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए। और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है दोस्तों उसको भी ज़रूर ऑन कर ले। चलिए देख लेते हैं हमारे दोस्तों क्वेश्चन क्या क्या पूछा गया था। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों डीआरडीओ के प्रमुख कौन है। तो डीआरडीओ क्या है दोस्तों, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, जिसका दोस्तों उसके प्रमुख कौन है, सतीश रेड्डी हैं, जो क्या करता है दोस्तों आपका जो है इंडिया के डिफेंस के लिए जो है दोस्तों हथियार बनाने का काम करता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन था? बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन था? लॉर्ड कर्जन था। और लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल विभाजन कब किया गया दोस्तों? 1905 को किया गया है। बहुत बार पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान जो है दोस्तों जिम कॉर्बेट जो है दोस्तों नेशनल पार्क है। अब इसी प्रश्न को और दूसरे तरीके के घुमा करके पूछ लेता है कि भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो दोस्तों जो सबसे पहला रहेगा वही तो सबसे पुराना रहेगा ना, तो इस प्रश्न को घुमा करके पूछ देता है कि भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो क्या होगा? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जो कि कहाँ है ये भी पूछ देता है कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ है, तो ये है उत्तराखंड में है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, सूरत किस नदी के किनारे स्थित है? तो सूरत जो है दोस्तों तापी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। उसी तरीके से जो है दोस्तों नदी के किनारे बसे हुए प्रमुख प्रमुख शहर को पूछा जाता है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। जैसे आपका जो है दोस्तों प्रयागराज कौन से नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, ताजमहल जो है दोस्तों कौन से नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, तो सरयू नदी के किनारे स्थित है। तो आप आसानी से ये क्या करना होगा दोस्तों, आपको बताना होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, पानीपत की दूसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? तो पानीपत की जो दूसरी लड़ाई है दोस्तों वो किसके बीच लड़ा गया आ, लड़ा गया था? अकबर एंड हेमू के बीच को लड़ा गया था, जिसमें अकबर ने हेमू को हराया था। और कब लड़ा गया था? 1556 ईस्वी में लड़ा गया था। ये चूंकि है दोस्तों दूसरा लड़ाई है, और तो पहला लड़ाई लड़ाई कब लड़ा गया था? वो लड़ा गया था दोस्तों 1526 ईस्वी में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, कॉमनवेल्थ यूथ गेम कहाँ आयोजित किया गया था? तो कॉमनवेल्थ यूथ गेम जो है आयोजित किया गया था दोस्तों बेलफास्ट में, जो कि क्या है दोस्तों, जो है उत्तरी आइलैंड है, ठीक है।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बताइए। लेकिन प्रश्न में पूछा गया था कि पर्यावरण दिवस का विषय क्या था, तो दोस्तों ये है प्रकृति के लिए समान, तो ये स्लोगन जो है दोस्तों कोटेशन जो है रखा गया था, ठीक है। पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों कमेंट करके मुझे बताइए, ठीक है। चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं, गोबी रेगिस्तान कहाँ स्थित है? तो गोबी रेगिस्तान जो है दोस्तों मंगोलिया और चीन के मध्य फैला हुआ है, ठीक है। दोनों के बीच जो है दोस्तों ये जो है समान रूप से वितरित है गोबी रेगिस्तान। अगला प्रश्न देख लेते हैं, बैंक ऑफ बड़ौदा का विलयन किस बैंक में किया गया है? तो दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा का जो विलयन हुआ है वो देना बैंक और विजया बैंक का, का हुआ है, किसमें हुआ है? बीओबी, बीओबी मतलब बैंक ऑफ वेरी गुड, ठीक है, इसमें किया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, यूएस ओपन 2020 पुरुष किसने जीता है? तो दोस्तों यूएस ओपन जो है दोस्तों डोमिनिक थिएम ने जीता है पुरुष वर्ग में। अगला प्रश्न देख लेते हैं, दूरी की इकाई क्या है? तो दोस्तों जितना भी क्वेश्चन बताया हूँ ना ये फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया है, इनको सभी क्वेश्चन को कलेक्शन करके आपके दोस्तों सामने रख रहा हूँ। अब इसी तरीके से पैटर्न को तैयारी के लिए, ताकि जो है दोस्तों आपका जो है क्वेश्चन का लेवल तो पता ही चल चुका होगा कि किस तरीके का प्रश्न पूछा जा रहा है, ठीक है। तो दूरी की इकाई क्या है दोस्तों? दूरी की इकाई है मीटर है। तो ये जो है दोस्तों आपका जो यूनिट से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रतिरोध की इकाई क्या है, ठीक है, धारा की इकाई क्या है, ठीक है, उसी तरीके विभव का मात्रक क्या है, ये सब पूछा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सीजेआई कौन है? तो सीजेआई दोस्तों शरद अरविंद बोबडे, ठीक है, शरद अरविंद बोबडे जी हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, पृथ्वी का घनत्व कितना है? तो पृथ्वी का घनत्व क्या है दोस्तों? पाँच दशमलव पाँच एक ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है। अब दोस्तों घन घनत्व क्या होता है? द्रव्यमान बटे आयतन होता है, द्रव्यमान बटे आयतन, इसी को ही क्या कहा जाता है? घनत्व कहा जाता है, ठीक है। मतलब जो है दोस्तों पृथ्वी का जो घनत्व है, मतलब मिट्टी की अगर बात करें या कहीं बात भी, तो उसका जो एक, ये चलिए मैं घन बना देता हूँ, ये ऐसा घन बन गया। तो दोस्तों यहाँ से इसकी लंबाई भी एक है, इसकी भी लंबाई एक है, यहाँ से भी लंबाई एक है, यहाँ पास भी हम लंबाई जिधर भी देखो सब क्या है, एक एक सेंटीमीटर है, ठीक है। तो जो है दोस्तों पाँच दशमलव इक्यावन ग्राम जो है सेंटीमीटर, घन सेंटीमीटर क्या है इसका वजन रहेगा, ठीक है। यही क्या है इसका घनत्व है। उसी तरीके से चांद का घनत्व कितना है, थ्री पॉइंट थ्री फोर ग्राम, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, सैडल पीक या सैडल हिल कहाँ स्थित है? तो सैडल पीक या सैडल हिल जो कहा जाता है दोस्तों वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, वायरस के कारण होने वाला रोग क्या है? तो दोस्तों वायरस के कारण होने वाला रोग उसमें चार ऑप्शन दिया गया था, तो उसमें थोड़ा दोस्तों एच आई वी उसका राइट आंसर था, ठीक है। अलग अलग इसमें ऑप्शन दिए थे जिसमें से कुछ तो है बैक्टीरिया से हो रहा था, ठीक है।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, पदार्थ का मापन होता है तो दोस्तों पदार्थ का जो मापन है उसके मात्रक से होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कंप्यूटर का मस्तिष्क क्या है? तो कंप्यूटर का जो मस्तिष्क है दोस्तों वो है CPU, central processing unit. Central processing unit को भी दोस्तों तीन भागों में बांट दिया गया है। आपका दोस्तों आपका जो है कंट्रोल यूनिट है, मेमोरी यूनिट है और एक क्या है आपका अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट है, ठीक है। तो इस तरीके से तीन भागों में इसको भी बांट दिया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसको मैं लेकर के रहूँगा, आपको पता ही है। लाल जो है बाल गंगाधर तिलक। चंद्रयान टू कब लॉन्च किया गया था? इंपॉर्टेंट है, बाईस जुलाई उन्नीस सौ, सॉरी दो हज़ार उन्नीस को लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है, चुनाव आयोग जो है किस अनुच्छेद के तहत काम करता है? तो चुनाव आयोग जो है दोस्तों तीन सौ चौबीस से लेकर के तीन सौ उनतीस तक का जो है दोस्तों ये जो है काम करता है, ठीक है। और अगर इसके भाग अगर पूछे तो भाग में दोस्तों भाग पंद्रह में जो है इसका वर्णन किया गया है। तो इसमें सिर्फ अनुच्छेद को पूछा गया था, तो आपको भाग भी पता होना चाहिए, अनुच्छेद भी पता होना चाहिए। तो कॉन्स्टिट्यूशन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा ही जाता है कोई भी कॉम्पिटिशन का एग्जाम हो, ठीक है। तो भाग एक में जो है दोस्तों आपका जो है भारत एवं संघ से संबंधित है। आपका दूसरा जो है दोस्तों आपका जो मिल जाएगा पूरी तरीके से जो है नागरिकता से संबंधित है, ठीक है। उसी तरीके से जो दोस्तों पूरी तरीके से आपका जो है तीन जो आपको मिलेगा दोस्तों मौलिक अधिकार से संबंधित मिलेगा। भाग चार आपको मिलेगा दोस्तों नीति निर्देशक तत्वों से मिलेगा। भाग पाँच आपको जो मिलेगा दोस्तों संघ के एवं उसके कार्यक्षेत्र मिलेंगे। उसी तरीके से छः में मिलेगा दोस्तों आपको जो है राज्य एवं उसके कार्यक्षेत्र। उसी तरीके से दोस्तों आपका जो है पाँच एक आपका चार एक में मिलेगा दोस्तों क्या मिल जाएगा आपको, जो मिलेगा वो है आपका मौलिक कर्तव्य मिल जाएगा, ठीक है आपका, ठीक है। तो यहाँ पास से दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से प्रश्न पूछा ही जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, जब आप चंद्रमा पर जाते हैं तो मास पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मास दोस्तों यहाँ पास क्या होता है, एम डबल एस, ठीक है, वजन वाला मास, ठीक है, मास जिसको क्या कहा जाता है, द्रव्यमान। और एक होता है वेट, वेट मतलब क्या होता है, वजन। तो वजन में फ़र्क पड़ता है लेकिन मास में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे आप कोई भी पिंड में चले जाओ, ठीक है, आपका जितना मास है वो उतना ही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मातृ दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय जो है दोस्तों किस दिन मनाया जाता है, बाईस अप्रैल को मनाया जाता है। बाईस अप्रैल, अप्रैल में ही एक इंपॉर्टेंट डेट आता है दोस्तों, वो है चौदह अप्रैल। चौदह अप्रैल क्या होता है दोस्तों, भीमराव अंबेडकर दिवस के रूप में मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है अप्रैल, ठीक है। अगला प्रश्न है, राजतरंगिणी के लेखक कौन है? तो राजतरंगिणी के जो लेखक है दोस्तों कल्हण है, बहुत बार पूछा जा चुका है, इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एक और है दोस्तों, एक लेखक कौन है, बिल्हण। बिल्हण वो इनके द्वारा कौन से चीज़ की रचना की गई है, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। अगला प्रश्न देख लेते हैं, यदि पृथ्वी पर आपका वजन 60 केजी है तो चंद्रमा पर आपका वजन कितना हो जाएगा? तो पृथ्वी पर अगर आपका वजन 60 किलो है तो चंद्रमा पर दोस्तों उसका जस्ट छः गुना में जो वजन है उसको छः गुना में बांट दीजिए, तो छः गुना का एक भाग जो रहेगा वो दोस्तों आपका वजन जो है चंद्रमा पर उतना ही रहेगा। तो अगर बांटेंगे क्या करेंगे दोस्तों, साठ को कितने में बांटेंगे, एक बटे छः में, तो क्या हो जाएगा छः एकम छः, छः एकम क्या हो जाएगा छः, और शून्यम शून्यम कितना हो जाएगा दस किलोग्राम हो जाएगा, ठीक है। न्यूमेरिकल में बहुत बार इसको जाओ क्या किया है पूछा गया है। अब दोस्तों ये क्या है, इसका जो है पलायन वेग के ऊपर भी डिपेंड करता है, वहाँ की ग्रेविटी की क्षमता पर ये मेन जो है डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, मुकुर्ती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो मुकुर्ती राष्ट्रीय उद्यान जो है दोस्तों कहाँ पास है? नीलगिरी में स्थित है, नीलगिरी तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, महिला दिवस कहाँ मनाया जाता है? तो दोस्तों सॉरी कब मनाया जाता है, यहाँ पर प्रिंट मिस्टेक है। महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो 8 मार्च को मनाया जाता है। दोस्तों महिला दिवस भी दो तरीके से पूछा जाता है, एक आपका जो है राष्ट्रीय महिला दिवस और एक आपका अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। अगला प्रश्न है, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 सितंबर को प्रत्येक वर्ष ओजोन दिवस को मनाया जाता है। ओजोन क्या होता है दोस्तों? ओजोन, ओजोन जो है ऑक्सीजन में जब आप एक और जो है परमाणु जोड़ दोगे तो ओ थ्री बन जाएगा और ओ थ्री के दौरान यही क्या हो जाएगा आपका ओजोन कहलाता है। ओजोन जो है दोस्तों हमारे वातावरण में लगभग जो है दोस्तों ये जो है छः किलोमीटर तक फैला हुआ है, जिसकी वजह से पृथ्वी जो है सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों को अवशोषित कर लेता है और रिफ्लेक्ट मार देता है, तो हमें स्किन कैंसर से हमें बचा लेता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये पृथ्वी पर रहना, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, सी पी सी बी कब स्थापित किया गया है? तो सी पी सी बी जो स्थापित किया गया है वो सत्रह सौ चौहत्तर में स्थापित किया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रकाश वर्ष की इकाई क्या है? तो प्रकाश वर्ष की जो इकाई है दोस्तों वो क्या है? दूरी का इकाई है। तो दोस्तों प्रकाश वर्ष, प्रकाश के द्वारा जब एक वर्ष में जितना दूरी तय करता है वही उसका क्या कहलाता है? प्रकाश वर्ष कहलाता है। मतलब जो प्रकाश के जो फोटॉन है वो एक वर्ष में जितना दूरी तय करेगा वही उसका क्या कहलाएगा? एक प्रकाश वर्ष कहलाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, ज्ञानपीठ 2019 के जो सम्मानित किया गया है वो किसे किया गया है? तो दोस्तों अकितम अच्युतन नंबूथिरी जो कि क्या है मलयालम के लिए इन्हें जो है दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, रुक्मणी देवी अरुंडेल किस नृत्य शैली से जुड़ी हुई है? तो रुक्मणी देवी अरुंडेल जो है दोस्तों भरतनाट्यम से संबंधित है, ये भरतनाट्यम जो नृत्य है नृत्य शैली से जुड़ी हुई है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अमिताभ घोष को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब दिया गया था? अमिताभ घोष जानते हो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट राइटर हैं, इंपॉर्टेंट नहीं दरअसल इनकी जो राइटिंग जो है दोस्तों जो लिखते हैं बहुत ही फेमस फेमस है, इस वजह से क्या हो जाएगा इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना होगा। इनको जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है मिला हुआ है, कब मिला है? दिसंबर 2018 में। अगर दो हज़ार अठारह भी याद है तो भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो उतना ही काफ़ी है। तो 2018 का जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार अमिताभ घोष को दिया गया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, यूरिया का सूत्र क्या है? तो यूरिया का जो सूत्र है दोस्तों N H two C O N H two है, ठीक है। इसको इस तरीके से लिखा जाता है N H two C O N H two, इस तरीके से लिखा जाता है। और सुविधा के लिए दोस्तों जब इसमें क्या है ये एन एच टू, ये एन एच टू दो जब दोनों हैं तो इसको क्या लिखा जाता है N H two का पूरे का ट्वाइस, उसके बाद सी ओ लिख दिया जाता है। इस तरीके से भी देखने को मिलेगा आपको, इस तरीके से भी देखने को मिलेगा। इसमें क्या होता है दोस्तों, सबसे ज़्यादा उपस्थित होता है वो है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए दोस्तों यूरिया का छिड़काव किया जाता है किसमें, पौधों में, ठीक है, ताकि उनको जो है पूरी तरीके से नाइट्रोजन वातावरण के अलावा जो है आपको जो इसमें यहाँ से यूरिया से मिल सके, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का रैंक कितना है? तो दोस्तों ग्लोबल हंगर, हंगर इंडेक्स में भारत का जो रैंक है वो 94 है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में सबसे लंबा समुद्री किनारा है? तो वह है दोस्तों गुजरात का, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, बहुत ही सरल प्रश्न है, आपको शायद इसका आंसर पता ही होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सेरीकल्चर क्या है? तो दोस्तों सेरीकल्चर जो है दोस्तों रेशम की जो खेती की जाती है उसको क्या कहा जाता है, सेरीकल्चर कहा जाता है। इसी तरीके से दोस्तों एपीकल्चर, एपीकल्चर में क्या होता है दोस्तों, एपी कल्चर, इसमें जो दोस्तों मधुमक्खी पालन जो किया जाता है उसको क्या कहा जाता है, मधुमक्खी से संबंधित जो है दोस्तों आ, किया जाता है उसको क्या कहा जाता है, एपीकल्चर कहा जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, हिमाचल प्रदेश के सीएम कौन है? तो ये जो है दोस्तों जयराम ठाकुर हैं हिमाचल प्रदेश के सीएम। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही पूछा गया था दोस्तों, और इसका पीडीएफ आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों W W dot Abhyas G K dot com पर, या फिर मेरे जो, जो आपका टेलीग्राम ग्रुप है, ठीक है, Abhyas online class सर्च कीजिए टेलीग्राम में, वहां से आप इसका पीडीएफ आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों जो है NTPC की तैयारी के लिए कौन सा बुक बेस्ट रहेगा, Khan sir की बुक बेस्ट है दोस्तों, वहां से आप उसको परचेस कर लीजिए, ठीक है। उसके लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, क्योंकि दोस्तों वो पूरी तरीके से ऑफलाइन में पूरी तरीके से जो है बुक डिपो में ख़त्म हो चुका है, तो आप जो है ऑनलाइन परचेस कर लीजिए, वहाँ से आपको प्रिपरेशन जो है लगातार हो जाएगा, ठीक है। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। उसके अलावा दोस्तों और भी तैयारी के लिए बहुत सारे मैथ्स के ट्रिक हैं और भी क्वेश्चन है, उसके लिए भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। साथ ही साथ प्लेलिस्ट में भी आप चेक कर सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों अभी तक जो स्टूडेंट नए हैं तो इसी तरीके का वीडियो मैं रेगुलर अपलोड करते रहूँगा, ठीक है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर ले, ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप मिस ना कर सको, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।